बेसिक इंग्लिश ग्रामर, अगर कोई चीज एक है तो बोलते हैं सिंगुलर यानी कि एक वचन, और जब वो दो हो जाती हैं तो प्लूरल यानी कि बहुवचन। अब कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जब कोई चीज एक हो और पास हो तो बोलते हैं दिस, और वही चीज दूर हो और एक हो तो बोलते हैं दैट। और सेम प्लूरल के अंदर जब कोई चीज दो या दो से ज्यादा हो तो पास होने के लिए बोलते हैं दीज, और वो चीज दूर हो तब बोलते हैं दोज. जैसे यह कार, अब कार है एक है और नजदीक है पास है तो बोलेंगे दिस कार, और सेम कार एक है बट दूर है तो हम बोलते हैं वह या वो कार, तो बोलेंगे that car. In the same way किताबें ज्यादा हैं लेकिन मैंने बोला यह किताबें पास है तो मैं बोलूंगा दीज बुक्स, और मैं किताबें ज्यादा होने के बावजूद वो दूर हैं, वह किताबें वो किताबें, तब मैं बोलूंगा दोज बुक्स. आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट दिस दैट और दीज दोज का समझ में आ गया होगा। चलिए एक सेंटेंस देखिए, ये सब मेरे भाई हैं। इसकी इंग्लिश अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में मुझको आंसर जरूर दीजिएगा। और हाँ, इस कॉन्सेप्ट का अगर कंप्लीट वीडियो लेक्चर आप देखना चाहते हैं ना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आइए मेरे यूट्यूब चैनल पे।